हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel your study guide पर। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम सभी SSC MTS के लिए रामबाण क्लास लेने वाले हैं। जिन लोगों का दोस्तों एग्जाम 9 नवंबर से लेकर 14 नवंबर के बीच में है, उनके लिए तो वीडियो मोस्ट इम्पॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि दोस्तों इसमें वो क्वेश्चन लिए गए हैं जो आप सभी के एग्जाम में बार बार पूछे जा रहे हैं। मैंने पेपर का एनालिसिस किया, जो क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं उन्हीं क्वेश्चनों को दोस्तों मैंने यहाँ पर पुटअप किया है। आप सभी के लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। आप सभी वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर अभी टाइम नहीं है तो आप बाद में इसे देख लीजिए, लेकिन बिना देखे आप एग्जाम देने नहीं जाएंगे, नहीं तो दोस्तों आप सभी का क्वेश्चन Gk Gs का छूटने वाला है। आप सभी के लिए वीडियो तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट होने ही वाली है। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन को मैंने बेसिक टू एडवांस लेवल से दोस्तों पुटअप किया है और पूरा एक्सप्लेन एक्सप्लेनेशन के साथ दोस्तों मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। एक क्वेश्चन के पीछे दोस्तों आप सभी का चार या पांच क्वेश्चन तैयार होने वाला है। चलिए अब पहला क्वेश्चन देखते हैं। भारत का सबसे बड़ा राज्य क्षेत्रफल के हिसाब से कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा राज्य क्षेत्रफल के हिसाब से कौन सा है? ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं, महाराष्ट्र है, उत्तर प्रदेश है, राजस्थान है और चौथा ऑप्शन आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश है। तो राइट आंसर क्या है दोस्तों? राजस्थान। चलिए देखते हैं राजस्थान के बारे में क्या की क्या क्या इसकी खासियत है, किस लिए बड़ा है। राजस्थान भारत का सबसे बड़ा राज्य है जिसका क्षेत्रफल तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर है। कितना? तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर है। यह राज्य उत्तर पश्चिम भारत में स्थित है और भारतीय उपमहाद्वीप के सबसे बड़े मरुस्थल थार का हिस्सा है। अब यहाँ पर ये भी आप देख सकते हैं, भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो थार का मरुस्थल है। ये भी आप यहाँ से एक क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है। एक क्वेश्चन यह बन सकता है कि राजस्थान का क्षेत्रफल कितना है जो भारत का सबसे बड़ा राज्य है, तो तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर। अगला क्वेश्चन देखते हैं अब। गांधी जी ने असहमत असहमति व्यक्त करते हुए किसे विभाजन का दोषी ठहराया था? जो इंडिया और पाकिस्तान का दोस्तों, इंडिया और पाक का जो विभाजन हुआ था उसका गांधी जी ने किसको दोषी समझा समझा था, ये यहाँ पर पूछा जा रहा है। जवाहरलाल नेहरू को, लॉर्ड माउंटबेटन को, सैयद अहमद खां को या मोहम्मद अली जिन्ना को। तो राइट आंसर क्या है? ऑप्शन डी, मोहम्मद अली जिन जिन्ना को गांधी जी ने इसका दोषी ठहराया था। चलिए देखते हैं जिन्ना के बारे में।
महात्मा गांधी ने विभाजन के लिए मोहम्मद अली जिन्ना को जिम्मेदार ठहराया था। गांधी जी का मानना था कि जिन्ना की नीति और उनके दो राष्ट्र सिद्धांत के कारण भारत में विभाजन हुआ। ये दोस्तों गांधी जी का मानना था। दरअसल बात तो यही है, जिन्ना की वजह से ही दोस्तों भारत और पाकिस्तान आज अलग हुए हैं, जिसके कारण भारत को भी और पाकिस्तान को काफ़ी हानि हो रही है। पाकिस्तान अपने हरकतों से बाज नहीं आता है, बार बार अटैक कर रहा है, यहाँ पर आतंकवादियों को भेजता है, जिसके कारण भारत को भी काफ़ी क्षति होती है। चलिए आगे देखते हैं। अब भारतीय संसद में कितनी लोकसभा सीटें हैं? भारतीय संसद में कितनी लोकसभा सीटें हैं? 525, 545, 550। तो राइट आंसर क्या है? ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल ठीक है, 545 सीटें हैं। और रिक्त सीटों को अगर जोड़ लिया जाए तो कितनी सीटें हो जाएंगी? 550 हो जाएंगी। चलिए देखते हैं कैसे पाँच सौ जो पैंतालीस सीट है उस पर चुनाव किस प्रकार होते हैं। भारतीय संसद की लोकसभा में 545 सीटें होती हैं, जिनमें से 343 सदस्य सीधे चुनाव के द्वारा चुने जाते हैं और दो सदस्य को दोस्तों जो आंग्ल भारतीय होते हैं उनको दोस्तों नियुक्त किया जाता है। आगे देखते हैं, जनगणना शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? जनगणना शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था, ये आपसे इसे पूछा जा रहा है। राजा राम मोहन राय ने, स्टीवर्ट ने, विलियम कैंप कैंपबेल ने। तो राइट आंसर क्या है? ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल राइट है, स्टीवर्ट ने। और लॉर्ड डलहौजी है, लॉर्ड डलहौजी ने आप सभी को इनके बारे में तो जानते ही होंगे दोस्तों, इन्होंने हड़प नीति अपनाई थी। कौन सी? हड़प नीति अपनाई अपनाई थी, जिसके कारण दोस्तों क्या हुआ था, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी। दरअसल हमारा जो क्वेश्चन है उसे पहले ध्यान में देते हैं। जनगणना शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो राइट आंसर ऑप्शन बी है, स्टीवर्ट ने। चलिए इनके बारे में जानते हैं, कौन थे स्टीवर्ट। तो जनगणना शब्द का प्रयोग सबसे पहले स्टीवर्ट ने किया था, जिन्होंने 1871 में, कब? 1871 में भारतीय जनगणना की प्रक्रिया की शुरुआत की थी। यहाँ से यह भी पूछा जा सकता है कि भारतीय जनगणना की शुरुआत, प्रक्रिया की शुरुआत सर्वप्रथम किसने और कब की थी? तो स्टीवर्ट ने की थी। कब की थी? 1871 में की थी। अगला क्वेश्चन, महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू किया था? महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू किया था? तो राइट आंसर क्या है? ऑप्शन बी 1942 में। कब किया था? 1942 में किया था। महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में शुरू किया था। यह आंदोलन ब्रिटिश साम्राज्य के खिलाफ व्यापक संघर्ष का हिस्सा था और इसका उद्देश्य भारत को ब्रिटिश शासन से मुक्ति का मुक्त दिलाना था।
अगला क्वेश्चन, स्वतंत्रता संग्राम के दौरान भारत माता की पूजा प्रारंभ किसने किया था? स्वतंत्रता संग्राम के दौरान भारत माता की पूजा की शुरुआत किसने की थी या किसने प्रारंभ किया था? तो राइट आंसर क्या है दोस्तों? ऑप्शन हमारा ये बिल्कुल राइट है, बाल गंगाधर तिलक। किसने किया था? बाल गंगाधर तिलक ने किया था। बाल गंगाधर तिलक ने स्वतंत्रता संग्राम के दौरान भारत माता की पूजा की शुरुआत की थी, जिन्होंने भारत माता को एक देवी के रूप में प्रस्तुत किया, जो स्वतंत्रता संग्राम के संघर्ष का प्रतीक बनी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान में कितनी कुल धाराएं हैं? भारतीय संविधान में कितनी कुल धाराएं हैं? तो राइट आंसर क्या है? ऑप्शन हमारा बी बिल्कुल राइट है, तीन सौ पंचानवे। कितनी? तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं या धाराएं हैं। भारतीय संविधान में कुल तीन सौ पंचानवे धाराएं थीं जब से जब इसे 26 जनवरी 1950 को लागू किया था। बाद में संशोधन में कई संशोधन बाद में संविधान में कई संशोधन भी किए गए हैं। नेक्स्ट देखते हैं, 1935 में लाहौर में हुए कांग्रेस के कौन से सत्र में पूर्ण स्वराज्य की मांग की गई थी? 1935 में लाहौर में हुए कांग्रेस के कौन से सत्र में पूर्ण स्वराज्य की मांग की गई थी? उन्नीस सौ उनतीस, उन्नीस सौ तीस, उन्नीस सौ बयालीस और नीचे एक ऑप्शन और है। तो राइट आंसर क्या है? ऑप्शन हमारा ये बिल्कुल राइट है, उन्नीस सौ उनतीस के अधिवेशन में दोस्तों पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी। उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में हुए कांग्रेस सत्र में जवाहरलाल नेहरू ने पूर्ण स्वराज की मांग की थी और इसे कांग्रेस के औपचारिक लक्ष्य के रूप में स्वीकार किया गया था। इसलिए दोस्तों आप सभी को पता ही होगा कि हमारा संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर लागू हो गया था, लेकिन इसे लागू नहीं दोस्तों, हमारा संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हो गया था, लेकिन इसे लागू कब किया गया? तो 26 जनवरी 1950 को। क्यों ऐसा किया गया था? क्योंकि दोस्तों इसी दिन को याद करने के लिए हमारे संविधान को 26 जनवरी को लागू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रेल मंत्रालय की स्थापना कब की हुई थी? भारतीय रेल मंत्रालय की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ तिरपन, उन्नीस सौ पाँच, उन्नीस सौ साठ। तो राइट आंसर क्या है? ऑप्शन हमारा भी बिल्कुल राइट है, अठारह सौ तिरपन में की गई थी। भारतीय रेल मंत्रालय की स्थापना अठारह सौ तिरपन में हुई थी। भारत में पहली रेल यात्रा कौन सी दोस्तों? पहली रेल यात्रा अठारह सौ तिरपन में मुंबई से ठाणे के बीच चली थी। यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है कि भारत में पहली जो रेल चली थी वह किन दो स्थानों के बीच चली थी? तो मुंबई से ठाणे के बीच यह चली थी। इनके बीच की दूरी कितनी थी? चौंतीस किलोमीटर की लंबाई थी। कितनी? चौंतीस किलोमीटर की लंबाई। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो एशिया महाद्वीप जो है विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया महाद्वीप है। यह क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा और इसमें चीन, भारत, जापान जैसे जापान, रूस जैसे बड़े देश भी शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी? भारत में पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी थी? तो राइट आंसर क्या है? इंदिरा गांधी जी। कौन थी? इंदिरा गांधी जी भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी थी। इंदिरा गांधी भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री थी, जिन उन्होंने उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ सतहत्तर तक और फिर 1980 से उन्नीस सौ चौरासी तक प्रधानमंत्री के रूप में कार्य किया। या पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की बेटी थी, ये भी आप याद रखिएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो राइट आंसर क्या है? अठारह सौ पचासी में। कब? अठारह सौ पचासी में दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। किस लिए हुई थी ये भी आप जान लें यहाँ पर। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, जिसे I N C भी कहते हैं, इंडियन नेशनल कांग्रेस की जो पार्टी थी इसे कहते थे दोस्तों। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में हुई थी। इसकी स्थापना भारतीय उपमहाद्वीप में ब्रिटिश साम्राज्य के खिलाफ संघर्ष को संगठित करने के उद्देश्य से किया गया था। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इसका उद्देश्य क्या था, किस लिए जो राष्ट्र भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी थी इसकी स्थापना किस लिए की गई थी। चलिए आगे देखते हैं। सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो राइट आंसर क्या है? बृहस्पति। बृहस्पति जो है दोस्तों सौरमंडल का सबसे बड़ा उप जो है ग्रह है। बृहस्पति जिसे जुपिटर भी कहते हैं सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। इसका व्यास दोस्तों एक लाख उन्नी-, उन-, एक लाख उनतालीस हजार आठ सौ बीस किलोमीटर है और यह गैसों से बना है। बृहस्पति के पास विशालकाय वलय और उन्यासी से अधिक उपग्रह हैं। यहाँ पर एक क्वेश्चन यह बन सकता है कि जो बृहस्पति है, जो जु-, जुपिटर है, इसके पास कितने उपग्रह हैं? तो उन्यासी उपग्रह हैं। आगे देखते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो राइट आंसर क्या है? ऑप्शन ए बिल्कुल हमारा राइट है, 1935 में। कब हुई थी? 1935 में हुई थी। भारतीय रिजर्व बैंक जिसे आरबीआई कहते हैं, स्थापना 1 अप्रैल 1935 को की गई थी। इसका मुख्य उद्देश्य भारतीय मुद्रा की आपूर्ति और आर्थिक नीतियों को नियंत्रित करना था। आगे देखते हैं, स्वतंत्रता, स्वतंत्रता संग्राम के दौरान सत्याग्रह शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? स्वतंत्रता संग्राम के दौरान सत्याग्रह शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो राइट आंसर क्या है दोस्तों? ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल राइट है, महात्मा गांधी जी ने। किसने किया था? महात्मा गांधी जी ने किया था।
देखते हैं महात्मा गांधी जी के बारे में। महात्मा गांधी ने सबसे पहले सत्याग्रह शब्द का प्रयोग किया था। सत्याग्रह का मतलब होता है सत्य के प्रति दृढ़ता। क्या सत्य के प्रति दृढ़ता? ये भी क्वेश्चन बनता है। सत्याग्रह का अर्थ क्या होता है? तो सत्य के प्रति दृढ़ता होता है। और यह अहिंसक प्रतिरोध का एक तरीका था। गांधी जी ने इसे 1906 में दक्षिण अफ्रीका में अपनाया और बाद में भारत में स्वतंत्रता संग्राम के दौरान इसका उपयोग किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है? तो राइट आंसर क्या है? ऑप्शन बी बिल्कुल हमारा राइट है, कमल। कमल जो है भारत का राष्ट्रीय पुष्प है। भारत का राष्ट्रीय पुष्प कमल, यह भारत के सांस्कृतिक और धार्मिक प्रतीक के रूप में महत्वपूर्ण है और भारतीय प्रतीकों में इसे श्रद्धा और पवित्रता का प्रतीक माना जाता है। किस किस रूप में माना माना जाता है इसे? श्रद्धा, पवित्रता प्रतीक के रूप में इसे माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? तो 8848 मीटर जो है माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई है। माउंट एवरेस्ट जो दुनिया की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है, इसकी ऊंचाई 8848 मीटर है। अगर दोस्तों फीट में बात करें तो कितना है? दो लाख नौ हज़ार उनतीस फीट इसकी ऊंचाई है। यह नेपाल और तिब्बत के बीच स्थित है। कहाँ पर स्थित है? नेपाल और तिब्बत के बीच माउंट एवरेस्ट स्थित है, ये भी आप याद रखिएगा। गांधी जी के असहमति के बावजूद किसने डोमिनियन स्टेट का प्रस्ताव दिया? तो राइट आंसर क्या है? माउंट लॉर्ड माउंटबेटन। कौन? लॉर्ड जो माउंटबेटन थे उस समय के वायसराय वायसराय थे, उन्होंने यह किया था। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को स्वतंत्रता दिलाने के समय British governor general Lord Mountbatten ने भारत को डोमिनियन स्टेट देने का प्रस्ताव रखा था, जिसका महात्मा गांधी ने विरोध किया था क्योंकि उन्होंने पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की थी। आगे देखते हैं, भारत का संविधान कितने भागों में बांटा गया है? भारत का संविधान कितने भागों में बांटा गया है? तो वैसे तो दोस्तों अभी तक जो पढ़ते आ रहे हैं हम सभी, अभी तक कितने भाग हैं? बाईस भाग हैं। कितने? बाईस भाग हैं। लेकिन वर्तमान में दोस्तों अब कितने हो गए हैं? छब्बीस हो गए हैं। कितने हो गए हैं? छब्बीस हो गए हैं। भारतीय संविधान कितने भागों में बांटा गया है? तो बाईस भागों में है। अगर आप सभी को ऑप्शन में बाईस है तो आप बाईस ही टिक करेंगे, अभी छब्बीस नहीं टिक करेंगे। चलिए देखते हैं छब्बीस आखिर किस प्रकार हो रहे हैं। वैसे दोस्तों आप सिर्फ बाईस ही टिक करेंगे, बाईस ही याद रखेंगे। ये अब नया हो गया है, लेकिन अभी हर किताब में नहीं छपा है, इसलिए आप सभी बाईस ही ध्यान रखेंगे। भारतीय संविधान में कुल बाईस भाग हैं। इसे बाईस भागों में पहले बांटा गया था, लेकिन समय के साथ नए संशोधन हुए। अब इसमें कुल छब्बीस भाग हैं। जो संशोधन किए गए हैं अगर दोस्तों उसे जोड़ा जाए तो अब छब्बीस भाग हुए हैं, लेकिन भाग अगर बात करें मुख्य रूप से कितने भाग थे तो बाईस भाग हैं, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान सभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो राइट आंसर क्या है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगर पहले अध्यक्ष पूछा जाए कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। लेकिन पूछा जाए भा-, भारतीय संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे तो कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे, ये भी आप याद रखिएगा। चलिए राजेंद्र प्रसाद के बारे में जान लेते हैं। भारतीय संविधान सभा के पहले अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। संविधान सभा का गठन उन्नीस सौ छियालीस में हुआ था और उन्होंने संविधान के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाई। तो फ्रेंड्स, आप सभी को वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और आपका एग्जाम कब है? नौ तारीख से लेकर चौदह तारीख के बीच में आपका एग्जाम कब है ये भी आप सभी को बताना है। और जीके जीएस के जिस पोर्शन में आप सभी को दिक्कत हो रही है उसे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ताकि उस पोर्शन से रिलेटेड वीडियो लाकर आप सभी का वह दिक्कत जो हो रही है उसे दूर किया जा सके। तो आप सभी को वीडियो जैसा भी लगा हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आप सभी को वीडियो पसंद आ रहा है कि नहीं पसंद आ रहा है, क्या इसमें कमी है। अगर आप सभी को किसी, किसी क्वेश्चन में दिक्कत है वो भी आप सभी कमेंट में पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई आप सभी को मिल जाएगा। अगर आप सभी को इस क्लास की PDF चाहिए तो आप हमारे telegram channel से जुड़ सकते हैं, जिसके लिंक मैं आप सभी को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। तो thank for watching this video.